अजय दोगन एड में जो वीमल खाते हैं वो असर में milk पौडर होता है कोल्रिंग की एड में ये जो बर्फ होती है ये असर में प्लास्टिक की होती है और क्यों पाच रुपे के चिप्स को बनाने में करोडो रुपे लग जाते हैं ऐसे ही और भी आड़ की रियालिटी जानने के लिए बने रहें वीडियो के एंड तक अपे ओए तू देखके नहीं चला सकता क्या नमबर एट फ्राइस फ्राइस के एड़ में यो लोग स्पंज का इस्तमाल करते हैं और जादा तर वक्त फ्राइस भी नकली होती है यो लोग स्पंज में श्टिक लगाते हैं और फिर उसमें फ्राइस लगाते हैं ताकि फ्राइस उठी हुई दिखे और अगर शूट जादा देर तक चलता है तो फेक फ्राइस का भी इस्तमाल किया जाता है ताकि फ्राइस बिगर ना जाए नमबर 7 आइस क्यूब आपने कोल्डिंग की एड में उसकी बर्फ तो देखी होगी लेकिन यह जो बर्फ होती है यह एक्शूने प्लास्टिक क्यों होती है दरसल एक एड को शूट करने में काफी ज़दा टाइम लगता है और इसलिए वो बर्फ पीगल जाती है और इसलिए इसके जगा पर प्लास्टिक का इस्तमाल किया जाता है और प्लास्टिका क्यूब नॉर्मल बर्फ से अच्छा भी दिखता है साथ में इसके उपर पानी भी छड़का जाता है ताकि ऐसा लगे कि ये बर्फ की वज़े से आया है और एड्स और भी ज़्यादा रियलिस्टिक लगे नमबर सिक्स पोटेटो चिप्स के आड्स देखने में बहुत ही ज़्यादा सिंपल लगते हैं और ऐसे आड्स में कितना ही खर्चाता होगा क्योंकि ना इसमें कोई बड़ा सूपर स्टार होता है लेकिन इन एड्स को शूट करने में कई मशीन का इस्तमाल किया जाता है जैसे आप इस वीडियो में देख सकते हैं और इसलिए इसमें काभी ज़्यादा खर्चाता है और इन एड्स को बनाने के लिए कभी कभी प्लास्टिक चिप्स का भी इस्तमाल किया जाता है नमबर फाइब मसाला एड्स टिबी पर ये जो मसाला एड्स होती है इसमें जो मसाला डाला जाता है वो बिलकुल भी फेक होता है क्योंकि जो मिल्ची या हल्दी इसमें दिखाई जाती है ये सिर्फ colorful powder होते हैं क्योंकि real मसाल इतने ज़्यादा bright color की नहीं होते उपर से ये लोग मसाले से जो सबजी बनाते हैं उसमें भी color ही डालते हैं ताकि मसाले से बनी सबजी अच्छी लगे और जो एक्टर्स होते हैं ये भी सबजी खाते ही नहीं बस खाने का नाटक करते हैं क्योंकि ये मसाले खाने लायक होते ही नहीं वैसे अगर आपको वीडियो देखने में मज़ा आ रहा है तो हमारे शैनल को subscribe करना ना भूले नमबर 4 hair hair products की ads में yellow green stick का इस्तिमाल करते हैं जो इस तरीके से green stick का यूज करके बाल ही लाते हैं और फिर simple video editing से वो लोग उसे gap कर देते हैं और यहाँ पर lighting की भी कोई कमी नहीं होती और इसलिए ये इतने जाद अच्छे लगते हैं और actors के बाल अच्छे दिखने की ये भी वज़ा है कि इनको कई hair stylist घंटों लगा कर इनके बाल set करते हैं और TV ads में ये कहते हैं कि इनके बाल इतने अच्छे बस एक product की वज़े से हैं नमबर 3 वीमल आपने वीमल का अच्छ तो देखा होगा पर इसमें जो वीमल होता है वो खाली होता है पैकेट में कुछ भी नहीं होता इसके कई रिज़ाने सबसे पहले तो actors इसे खाने से माना करते हैं और वैसे भी भर हुए पैकेट के साथ एक्ट करना मुस्किल होता है क्योंकि इसमें इतने सारी चीज़े होती हैं जो गिर सकती है और इसमें जो इतना सारा केसर दिखाया जाता है रियल में इतना सारा केसर होता ही नहीं और इसमें जो पैकेट दिखाया जाता है और फिर editing से उसे विमल के packet के साथ replace कर दिया जाता है नमबर टू, beer ads beer ads में यह जो beer होती है इन्हें आप पी ले तो आपकी जान भी जा सकती है लेकिन ऐसा क्यों? आखिर beer card में क्या ही fake होगा? एक्शल में यह लोग beer के अंदर beer डालने से पहले उसके अंदर shampoo डालते हैं क्योंकि shampoo डालने से उसमें बहुत जादा जाग पाईदा होती है आम तरह पर जब beer डाली जाती है तब जाग पाईदा होती है लेकिन वो कुछ seconds में चली जाती है पर जो शैंपू वाला जाग होता है वो जल्दी नहीं जाती और एड़ शूट करने में आसानी होती है पर कई बार यो लोग बियर की जगह पर पेटोल का इस्तमाल करते हैं क्योंकि पेटोल दिखने में कलरफुल लगता है लेकिन अगर कोई इसे पी लो तो उसका क्या हाल होगा ये तो आप जानते ही होंगे नमबर वन फ्रूट आपने फ्रूट के आड़ में फ्रूट को चमकता देखा होगा लेकिन इनके उपर हैर इस्प्रे चिडगा जाता है और ये फ्रूट में काफी जादा चमक लाता है दुसरा तरीका है नेल पॉलिस इसमें फ्रूट के उपर नेल पॉलिस लगाए जाता है जिससे फ्रूट बहुत जादा चमकता है पर जादा तर फ्रूट के आड़ में हैर स्प्रे का यूज़ किया जाता है because यह easy और सस्ता होता है और इस तरह से ads वाले हमें बेवकूफ बनाते हैं और एक important बात अगर आपको यह वीडियो पसंद आया तो इस वीडियो को like